नमस्कार, हूँ राशिद अली दली और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मदनपुर खादर के Kanchan kunj इलाके में। ये Kanchan kunj इलाका है जहाँ पर बुलडोज़र की कार्रवाई की गई है। मेरे सामने आप देख सकते हैं ये बिल्डिंग जिसको बुलडोज़र ने ध्वस्त किया है। ये एक ही बिल्डिंग नहीं बल्कि आगे पीछे और भी इमारतें हैं जिस पर बुलडोज़र की कार्रवाई हुई है। मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ के कुछ लोग जिनके घरों को तोड़ा गया है। आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि क्या कार्रवाई हुई है और क्या इन लोगों का कहना है कि ये कार्रवाई कितनी सही हुई है और इन लोगों की जो राशि इसमें लगी थी, जो जीवन भर की कमाई इसमें लगी थी, उस पर इन लोगों का क्या कहना है जो अब बर्बाद हो गई है। या तो ये बननी नहीं चाहिए थी, अगर थी तो इनको मन को मंजूरी नहीं मिलनी चाहिए थी और अगर ये बन गई हैं वैध तरीके से तो फिर इन पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए थी। मैं आपको सीधे लेके चलता हूँ यहाँ के मालिक के पास, यहाँ के जो लोग हैं इनके पास। क्या क्या नाम है आपका?
जी वसीम अहमद मेरा नाम है। हाँ,
कौन सा एरिया पड़ता है ये?
ये Kanchan kunj है जी, मदनपुर खादर का इलाका है, ये कालिंदी कुंज स्टेशन के पास में है जी।
जी। अच्छा, यहाँ पर कब कार्रवाई हुई सर?
ये कल कार्रवाई हुई थी जी।
अच्छा, आपको इसके बारे में पता चला, नोटिस मिला?
हाँ, नहीं नहीं, हमारे पास ना नोटिस आया और ना जो है ना कुछ कुछ आया।
हम्म।
बस हमारा तो काम ये सिर्फ अचानक ही हुआ है कल। दूसरी बात यह है कि अगर ये मतलब अवैध थी तो यहाँ के थानों में मतलब जब पंद्रह सौ रुपये गज के पैसे जाते हैं और मतलब एमसीडी छः सौ रुपये गज के हिसाब से पैसे लेती है बनवाने के लिए, तो वो पैसे क्यों लिए गए हमसे?
जी।
हर लेंटर के हमसे जो है ना पैसे जाते। ये हमारा मतलब इस घर को बनाने के लिए एक हमारा घर मतलब इस गया बिक के, जो जो हमारा गांव का घर था वो भी हमने बेच के मतलब इसमें लगा दिया।
हम्म।
आप ये बताइए, एक, एक अधिकारी है मतलब एमसीडी के, भगत दयाल जेई करके, ठीक है, उनका नंबर भी मेरे पास है और नाम भी है, जो वो तीन लाख रुपए तो मतलब हमसे लेके गए।
हम्म। अच्छा,
और ये मतलब यहाँ पे जो लोग बेचारे बना रहे थे सबसे पैसे लिए गए हैं, सबसे पैसे यहाँ पे लिए गए हैं। फिर उसके बाद भी ये कार्रवाई क्यों हुई? अगर ये अवैध था तो ये मतलब तो ये कार्रवाई हमें मतलब जो है ये करने क्यों दी? आप ये बताइए।
आप ये बताइए कब कब ली आपने ये ज़मीन?
ये कब दो साल हो गए इस जमीन, जमीन को लिए हुए में।
ठीक है। अच्छा, और ये बनाना कब शुरू किया आपने? आपने?
ये छह साल, छह साल हो गए मकान बना, बनाने हुए। ये मकान अपने लिए बना रहे थे, हम ना बिल्डर, बिल्डर है ना कुछ है, हम सिर्फ ओनर हैं, अपने रहने के लिए बना रहे थे।
अच्छा। हम्म।
और इस मकान, मकान बनाने के लिए जो मतलब गांव, जो हमारा, जो हमारा गांव वाला घर था वो भी सब बिक गया।
अच्छा। हम्म। अच्छा, कितने में लिया आपने ये?
हाँ, ये हम, ये हमने मतलब इसमें पचास लाख रुपए हमारे इस हाँ लगा बनाने में।
लगा दिए। अच्छा अच्छा, तो जब कार्रवाई हो रही थी उससे पहले आपको कोई नहीं मिला, नहीं मिला एमसीडी की तरफ की तरफ से? तो पहले नोटिस आता है ना, उसके बाद ही तो कार्रवाई होती है सर।
नहीं नहीं नहीं, हमारे पास कोई नोटिस नहीं है। अगर उनके पास नोटिस है पहले कोई डेट का तो हमें दिखा दीजिए।
जी। अच्छा।
अगर मतलब कोई नोटिस है हमारे पास, पहली बात तो नोटिस कोई नहीं है।
हम्म।
और मीडिया मतलब कह रही है, कह रही है कि सबको नो-, नोटिस दिए गए हैं, सबको नोटिस दिए गए, किसी पे कोई नोटिस नहीं है। यहाँ पे एक बेचारे बराबर में, में मतलब एक घर है, दोनों माटी थी, कल रो रो रही रो रही थी क्या रो रही थी क्या उनका मतलब पूरा मकान तोड़ दिया।
हम्म।
हाँ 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 पीछे में ये बाजू में
अच्छा, आप आप नाम किसका बता रहे हैं आपके, किसने आपसे रिश्वत ली है और कब आप कार्रवाई हुई है?
भगत दयाल जय
भगत दयाल करके है।
अच्छा।
जय
जब हाँ जई हैं, जब ये हमने मतलब स्टार्ट करा था तो तो हमसे तीन लाख रुपए लेकर गए और मतलब जो है पंद्रह सौ रुपये गज के हिसाब से जो यहाँ पर कालिंदी कुंज थाना है उसके ये हमसे ही नहीं है, ये यहाँ पे सबसे पैसे लिए गए थे।
अच्छा। जी। अच्छा। हम्म। अच्छा, ये वैध है अवैध है ये?
हाँ, ये अवैध है, इसके हम पर हम पर कागज भी है।
अच्छा, जब ये वैध है तो बुलडोजर चलाने की जरूरत ही नहीं होनी चाहिए सर यहाँ पे।
हाँ, कोई भी देख सकता है इसके कागज।
हमारे नाम से मीटर लगा हुआ है।
ये भाई साहब नाकामी जो है जो है ना सरकार अपनी जो हाँ नाकामी छुपाने के लिए ज़्यादातर एक कौम को टारगेट कर रही है।
अच्छा।
सौ मकान अगर जो है मुसलमान के हैं तो मतलब दो चार मकान सिर्फ हिंदुओं के तोड़ देते हैं दिखाने के लिए कि कार्रवाई सब पे हो रही है, ऐसा कुछ नहीं है। ये महंगाई के मुद्दे जो है बस जो है ना ना पब्लिक को जो है क्या कर रहे हैं, दूर कर रहे हैं, भटका रहे हैं, गुमराह कर रहे हैं पब्लिक को।
यहाँ पर कितने घरों पे कार्रवाई पे कार्रवाई हुई है यहाँ पे?
यहाँ पे चार घरों पे हुई है जी कार्रवाई अभी।
अच्छा, आप कह रहे हो इन चारों घर किसके हैं यहाँ पे?
घर जो है मुसलमानों के घर है जी।
अच्छा, और यहाँ पे फिर बाकी कौम के तो हैं ही नहीं घर, फिर ये कैसे आप?
नहीं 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 नहीं, यहाँ पे सब मुसलमान हैं जी।
अच्छा, तो यहाँ पे अब जो कल हुआ है और क्या मामला हुआ यहाँ पे? आए तो तोड़ दिया आपने, कोई विरोध किया?
विरोध किया है।
नहीं, विरोध किया था पर मतलब जी आवाज़ उठाई थी पर लाट जी।
आवाज उठाई कोई कि उन्हें कागज दिखाने की कोशिश की? अगर आपके वैध है तो कागज दिखाए होंगे आपने।
कुछ कुछ नहीं देखा उन्होंने, कागज वागज नहीं देखा, बस डायरेक्ट भगा रहे थे और हाथ में लाठी थी जो प्रशासन के, बात भी नहीं करी किसी से, किसी से कोई बात नहीं करी।
अच्छा। हम्म। अच्छा,
और कल का वाकया मतलब जो है सारी मीडिया ये कह रही है कि जो है पथराव हुआ है, पुलिस पे पथराव हुआ है, पुलिस पे कोई पथराव नहीं हुआ।
आप यहीं मौजूद थे?
मैं हाँ जी यहीं पे मौजूद था।
यही मौजूद एक सबूत दिखाओ पथराव का,
अच्छा।
हाँ, और मीडिया क्या कर रही है, अब यहाँ पे ये काम चल रहा है,
एक भी सबूत दिखाओ पथराव क्या है।
हम्म।
ये काम चल रहा है तो मतलब इसको दिखा देंगे कि ये रे पत्थर के पत्थर के पब्लिक ने पत्थर मारे।
हम्म।
दूसरा वहाँ पे एक मतलब कंच का जो है ना गोदाम है भाई साहब, ये कोने पे जो स्टार धर्म कांटे के पास कंच का गोदाम है, तो वहाँ पे शी शी सी बोतल जो है ना पड़ी रहती है।
हम्म।
तो मैं तो मीडिया ये ये दिखाया कि यहाँ पे जो है ना कंच बिछा दिया है, जबकि वहाँ पे कंच की गाड़ी बोतल खाली होती हैं, वो टूट फूट के वहीं गिरता रहता है।
अच्छा। हम्म।
तो ये भी दिखा दिया, भी दिखा दिया, मतलब इतना जहर जहर दिया कि ये कंच भी बरसाया है या कंच भी फैलाया है रास्ते में।
किस मीडिया ने?
ये सारे चैनल थे जी।
कौन थे?
तो
एबीपी न्यूज़ भी आज तक भी,
किसी का नाम याद हो कौन है? क्या?
तक ए बी बी
आज तक न्यूज़ भी था, एबीपी न्यूज़ भी था।
अच्छा। हम्म हम्म।
दूसरी मैं कहना कहना चाहता हूँ, ये पाँच पाँच मंजिल की आप देख रहे हो बिल्डिंग नज़र भी आ रही है कि सीडी को या प्रशासन को या गवर्नमेंट को या सरकार को पहले नहीं दिखाई दे कि अवैध बननी है, या क्या हमने तीन टप्पड़ से छुपा के अंदर ही बना रहे थे इस बिल्डिंग को?
हाँ।
ये पहले क्यों नज़र नहीं आ रही थी? अगर इनको अवैध था तो ये इनको पहले क्यों नहीं रोकी है? बिल्डिंग रोकनी चाहिए थी बनने से।
उस इतना पैसा लगा रहे थे, पहले फर्स्ट फ्लोर पर ही रो, रो, हैं? पहले ही रोकने चाहिए था ना फर्स्ट फ्लोर पर ही कि ये अवैध हैं, हैं?
पुलिस वाले प्रशासन के लोग आते हैं क्या?
बीस बाईस साल
ये पांच पांच मंजिल बिल्डिंगें बनी हुई हैं, अब ये जब पूरी तैयार हो गई फिर गिरा रहे हैं आप।
अच्छा। हम्म।
पहले नहीं दिखाई दे रहा था कि आपको यह मत बनाओ, ये अवैध है।
अच्छा।
बीस बाईस साल की सारी कमाई मतलब यहीं पे लग गई। जो घर थे गांव के वो भी जो बिक गए। ये कहानी हमारे साथ ना है, ये कहानी बहुतों के साथ है। जो लोग मतलब गांव के भी नहीं रहे और यहाँ के भी नहीं रहे।
इसके साथ और कुछ कहकर गई है प्रशासन आपको? बुलडोजर के साथ अधिकारी कुछ और कह के गए कि अब दोबारा
नहीं,
कुछ नहीं कहते,
आप क्या करोगे?
प्रशासन फॉर्म में थी भाई साहब, जो प्रशासन ने कुछ नहीं बोला, जो भी कोई उनके पास को जाता था सीधा बस क्या कहते कि हाथ हाथ में डंडा था, वो दिखाते थे कि यहाँ से चले जाओ।
हम्म, हम्म। अच्छा, बात भी नहीं सुनी आपकी कि अगर वो
कोई
बात भी नहीं सुनी,
कोई बुलडोजर आ रहा है, अगर आपके सामने कार्रवाई कर रहा है, क्या आप कागज दिखाओ और अपने सारे उन्हें
बात नहीं सुनी।
कुछ नहीं, कुछ नहीं।
बात तो बात तो बताओ कि आखिर क्या है।
ये बोल रहे थे कि अगर तुम प्रधानमंत्री से या सीएम से भी कॉल करा दोगे हम तब भी नहीं रुकेंगे, किसी से भी कॉल हो।
अच्छा।
अधिकारी ने, ने
एक एक अधिकारी ने इतनी बड़ी बात कि किसी भी से भी सीएम भी आ खड़ा हो तब भी नहीं रोकेंगे यहाँ पर, पर हम किसी की नहीं सुनेंगे।
अच्छा।
हम चेयरमैन से बात करा रहे थे, राजपाल चेयरमैन, तब भी।
ये बोला था कि, कि अगर दिल्ली का सीएम भी चाहेगा ना तो भी नहीं रोकेंगे हम। हाँ, ये कार्रवाई
अच्छा। अब आगे क्या करोगे आप? आगे क्या यहाँ पे बनाओगे, दोबारा विरोध करोगे, आवाज़ उठाओगे, एमसीडी में जाओगे?
नहीं, नहीं, आवाज़ भी मतलब उठाएंगे, बनाएंगे भी।
जी जी।
हाँ, जगह जो खरीद कर लिया हमारे जो है बाप दादी की तो थी नहीं, वो फिर पचास लाख रुपए हमारा मतलब जो इसमें भी लग गया।
अच्छा।
हाँ।
चलिए, तो ये थे यहाँ पर यहाँ के मौजूदा लोग जो बता रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पे कार्रवाई हुई और किस तरह से यहाँ पे अधिकारियों का रवैया रहा। रिश्वत लेके यहाँ पर पहले मकान घर बनवाया और उसके बाद यहाँ पर बुलडोज़र चलवा दिया। राशिद अली, Janhit Awaz, दिल्ली।